हेलो फ्रेंड, मैं anand_raj आप सबों के बीच। देखिए आज हम आपका देखिए CTET का जो एग्ज़ाम हुआ था आपका जनवरी दिसंबर से लेकर जनवरी तक चला था। देखिए उसका आंसर की तो नहीं दिया है, लेकिन आप क्वेश्चन कौन टिक किए हैं वो दे दिया है, समझिए। क्वेश्चन भी दिया है। तो देखिए 24 तारीख का क्वेश्चन है, समझिए यहाँ पर लिखा भी है 24/12/2021 आपका paper-1 का क्वेश्चन है, समझे। देखिए क्वेश्चन थोड़ा टफ आया था। टफ क्या आया था, बहुत टफ इसको बोल सकते हैं। क्वेश्चन थोड़ा मतलब मॉडरेट बोल सकते हैं, बहुत मॉडरेट था, क्वेश्चन घुमा हुआ था। देखिए आप लोग घबराइएगा नहीं, जिनका कम नंबर आ रहा होगा चाहे जिनका लग रहा होगा कि मेरा कम है, तो देखिए क्वेश्चन का लेवल है तो वो नॉर्मलाइज करेगा तो नंबर ऑटोमेटिक है बढ़ेगा, समझे। तो अभी जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक नहीं बोलिए कि मेरा CTET निकला है क्या हुआ, समझे। जब रिजल्ट आ जाएगा नॉर्मलाइज करके बहुत नंबर बढ़ता है, 10 नंबर 15 नंबर तक भी बढ़ जाता है, समझे। तो देखिए पहला बार हमको भी अंदाज नहीं कितना नंबर तो बढ़े, नहीं रेलवे में आप देखते होंगे नंबर बढ़ता है, समझे। तो इसमें भी नंबर बढ़ेगा, तो आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, नॉर्मलाइज होगा और नंबर भी बढ़ेगा आप लोगों को, समझे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए हम 23 तारीख को कर दिए हैं, जो CDP का जो 23 तारीख को एग्जाम दिए होंगे जाके देख सकते हैं, मिल जाएगा आपको, समझे। देखिए इसमें आपको जैसे मान लीजिए ये पहला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मान लीजिए आप में 10 नंबर में होगा जो 24 तारीख को एग्जाम दिए होंगे, तो आप खाली आंसर देख लीजिएगा फिर उससे मिला लीजिएगा, समझे। तो ये पहला क्वेश्चन है आपका CDP का कि इनमें से कौन सी विधि समावेशन के अनुरूप नहीं है। समावेशन के कह रहा है, समावेशन मतलब मिला के चलना बोल सकते हैं सभी बच्चों को। देखिए पहला ऑप्शन है सब बच्चों में स्वाभिमान और सीखने के लिए आत्मविश्वास बढ़ाना, एकदम सही बात है, एकदम सही, लेकिन यहाँ पर आपका निगेटिव पूछ रहा है, समझे, नहीं बोल रहा है। दूसरा ऑप्शन है कि शारीरिक, सामाजिक और प्रवृत्ति संबंधी बाधाओं को दूर करना, ये भी सही बात है। श्रवण, देखिए श्रवण अक्षमता वाले बच्चों, देखिए अलग विद्यालय तो जहाँ भी रहे ऑप्शन निगेटिव हो जाता है, समझे। इसीलिए आपका एक का क्या हो जाएगा आंसर, 3 नंबर हो जाएगा। विविधता को सहारा देना, ये भी तो सही है ऑप्शन, यानी 1, 2 और 4 आपका पॉजिटिव आंसर है और 3 नंबर जो आपका आंसर निगेटिव है, निगेटिव पूछ रहा है, इसीलिए आपका एक का क्या आंसर हो जाएगा, 3 नंबर हो जाएगा, समझे। <coughs> दूसरा क्वेश्चन आपका है कि किसी चीज के विषय में नूतन तथा असाधारण रूप से सोचना और समस्या के निदान के लिए अनोखे समाधान ढूंढने की क्षमता क्या कहलाती है। देखिए नूतन मतलब नया होता है, और आप क्रिएटिविटी में पढ़े होंगे यानी सृजनात्मकता में पढ़े होंगे कि इसमें बच्चा क्या कोई नया चीज़ खोजता है, समझे। तो और तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सृजनात्मकता हो जाएगा, यानी क्रिएटिव हो जाएगा। नूतन मतलब होता है नया, नया चीज़ का खोज करना इसमें क्रिएटिविटी में होता है, समझे। तो 2 का क्या हो जाएगा आपका आंसर, तो 4 नंबर हो जाएगा, समझे। आइए अब देखते हैं क्वेश्चन आपका 3 नंबर कह रहा है कि दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम, जो आपका दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार बौद्धिक क्रियाशीलता में सीमाबद्धता वाले व्यक्ति को संबोधित करने का उचित तरीका क्या है, समझे। यानी जो विकलांग होते हैं उनके लिए कानून बना था 2016 में, समझे। तो उस समय देखिए कहा गया था कि आप उसके लिए उचित शब्द कौन प्रयोग कीजिएगा, समझे। तो देखिए विकलांग शब्द प्रयोग नहीं करना, इसलिए आपका 3 और 4 तो ऐसा ही कट गया। अब मानसिक मंदित भी नहीं बोलना है, तो सबसे बेटर ऑप्शन आपका व्यक्ति जिसे बौद्धिक अक्षमता कहते हैं सबसे बेटर ऑप्शन है, समझे। तो व्यक्ति जिसे बौद्धिक अक्षमता कहते हैं वही आपका आंसर सही हो जाएगा, तो यानी 3 का 1 आपका सही हो जाएगा, समझे। ये दोनों तो आपका 3 4 तो ऑप्शन कट जाएगा, विकलांग शब्द बोलना है, मानसिक रूप से भी कमजोर नहीं बोलना है आपको, व्यक्ति जिसे बौद्धिक अक्षमता है बोल सकते हैं, उसमें बेटर है, समझे। यानी आपका 3 का 1 नंबर ऑप्शन सही है। 4 नंबर क्वेश्चन है कि बच्चों द्वारा अधिगम प्रक्रिया के दौरान की जाने वाली त्रुटि किस ओर संकेत करती है, समझे। देखिए इस क्वेश्चन का देखिए पहले तो दो ऑप्शन तो आपका होगा नहीं, समझे। अधिगम के लिए स्थिर दे दिया इसलिए नहीं होगा, और दूसरा हो जाएगा अनुमानसिकता, ये दोनों ऑप्शन पहले कट गया आपका, ये ऑप्शन नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए अभ्यास दिया है इसीलिए ऑप्शन का सटीक आंसर ही नहीं बता सकते हैं, लेकिन देखिए पियाजे बताए हुए थे कि जो बच्चा होता है और वयस्क होता है उसमें गुणात्मक रूप से चिंतन में भिन्नता होती है, समझे। तो आंसर हमको हम इस मतलब क्वेश्चन को डील करते इसका 3 मारते, समझे, यानी 4 का हम 3 देते, लेकिन देखिए इसको हम सटीक नहीं कर सकते कि मतलब 4 का 3 ऑप्शन होगा, ये भी हो सकता है। लेकिन अब मतलब हम 75 में मान लीजिए इसको मानते हैं और 25 में इनको मानते हैं, समझे। तो इसका हमको आंसर हम अपना से बनाएंगे तो इसका आंसर हम देंगे आपका 3 नंबर, समझे। कि पियाजे बताए थे कि बच्चे और वयस्कों में चिंतन में गुणात्मक क्या होता है, मतलब भिन्नता होता है, गुण में क्या होता है, भिन्नता होता है, इसीलिए बच्चा थोड़ा त्रुटि करते हैं, तो ये चीज़ बोल सकते हैं। लेकिन ये सटीक नहीं है कि ये सही है, ये भी आंसर मतलब आपका हो सकता है कि अधिक वेदन तथा अभ्यास की आवश्यकता, समझे। तो 4 का हम 3 टिक कर रहे हैं, समझे। ये 5 नंबर में आते हैं, कह रहा है कि एक बच्चा सिर्फ मूर्त वस्तु हो। देखिए मूर्त मतलब देखिए आपको पियाजे का पढ़े होंगे तो 4 गो अवस्था बताया है संज्ञानात्मक विकास के, संवेदी, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त और अमूर्त या औपचारिक बोलते हैं। तो मूर्त वस्तु तो एकदम आंख मूर्त के मूर्त मूर्त से मूर्त मिला दीजिए, समझे। यानी आपका 5 नंबर क्या हो जाएगा, मूर्त संक्रियात्मक, एकदम उसका आंसर हो जाएगा, समझे। आइए अब आगे आते हैं 6 नंबर में कि सूजा को पूरा यकीन है कि वह गणित की आगामी परीक्षा में पिछली बार की तरह ही असफल होगी और इसीलिए उसने उस विषय में मेहनत करनी छोड़ दी थी। वैसे ही उनकी शिक्षिका को उसे मंद अपेक्षा ही है। इससे आप सूजा के बारे में क्या अनुमान लगा सकते हैं। देखिए इसका कहने का मतलब क्या है कि अधिगम असाध्यता का अनुभव कर रही है, समझे, यानी हम सीख नहीं पाएंगे, मतलब ऐसा अनुभव करें। ये आलसी तो होगा नहीं क्योंकि दूसरा विषय तो पढ़ रही है। ये विवेकपूर्ण निर्णय कहाँ है, समझे, और पलायन प्रति होगा नहीं, तो आपका क्या हो जाएगा, एक अधिगम असाध्य का अनुभव कर रही है, यानी 6 का 3 नंबर हो जाएगा।
7 नंबर क्वेश्चन है, देखिए ये भी थोड़ा क्वेश्चन थोड़ा आती है, समझे। निम्न में से कौन सा मानदंड निर्देशित आकर, मानदंड मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए मानदंड का सीमा मतलब है कि एक फिक्स क्राइटेरिया फिक्स कर देना, समझे। इसके द्वारा क्या होता है कि एक मतलब ग्रुपिंग में बांट सकते हैं किसी को, समझे। तो ऑप्शन के हिसाब से इसका आंसर बोलिएगा तो वह परीक्षण जो विद्यार्थियों को क्रम प्रदान करे, इसका आंसर मतलब हमारे अनुसार ये लग रहा है कि वह परीक्षण जो विद्यार्थियों को क्या प्राप्त करे, क्रम प्रदान करे, तो इसका आंसर हम 7 का ए नंबर हम टिक करते हैं, समझे। लेकिन ये सटीक हम बोल रहे नहीं है, क्योंकि देखिए इसका ऑप्शन आपका हम मतलब कंफर्म पूरा नहीं है, लेकिन आप बोलिएगा तो सबसे बेटर ऑप्शन हमारे लिए यही है कि वह परीक्षण जो विद्यार्थी को क्रम प्रदान करे, यानी 7 का 1 नंबर हम टिक करेंगे, समझे। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत घुमाया है, समझे। देखिए इसका इंग्लिश भी हम किए हुए थे इस क्वेश्चन का। देखिए सहानुभूति और आपका जो दिया है तथानुभूति, समझे। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक अध्यापिका में यह योग्यता होना बहुत जरूरी है कि वह खुद को विद्यार्थी के स्थान पर रखकर यह महसूस कर सके कि वह क्या महसूस करे, योग्यता क्या है। देखिए इसका एगो के सिंपैथी होता है, कोई इम्पैथी होता है, समझे। तो इसका आंसर इम्पैथी होगा, इंग्लिश में देखिएगा तो इम्पैथी होगा। इम्पैथी का हिंदी सहानुभूति भी देता है, तथानुभूति देता है, समझे। लेकिन इम्पैथी इसका इंग्लिश लिखा था, इसका आपका सिंपैथी लिखा था, इसीलिए इसका आंसर के साथ हम 3 नंबर जाएंगे। लेकिन CTET अब क्या देता है, समझे। लेकिन आप इसका सटीक आंसर बोलिएगा तो इसका सटीक आंसर आपका तथानुभूति होगा, लेकिन इम्पैथी का हिंदी आपका दोनों देता है, सहानुभूति और तथानुभूति, समझे। लेकिन 8 का हम 3 नंबर तथानुभूति होगा, समझे। तो ये चीज़ याद रखिएगा, 8 का 3 नंबर, समझे। 9 नंबर आपका है कि संकलनात्मक चित्रण नए <coughs> संप्रत्ययों को समझने को किस प्रकार सुसाध्य करते हैं, समझे। पहला ऑप्शन है देखिए पृथक है तो पृथक वाला होगा नहीं आपका, सबसे हटाना ये भी होगा ना, पत्ता से रटने पर बल देना नहीं है। तो सबसे सटीक आंसर आपका यही है, जानकारी को संश्लेषित और सुव्यवस्थित करके, समझे। यानी 9 का 3 नंबर आंसर होगा। 10 नंबर इतना बहुत हल्का क्वेश्चन है, समझे। जेपीडी जो दिया हुआ था आपका लेव वाइगोत्स्की दिया था, समीपस्थ विकास का क्षेत्र, तो लेव वाइगोत्स्की, समझे। 11 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से प्रगतिशील शिक्षा की प्राथमिक विशेषता कौन है। तो देखिए अंक वाला जहाँ रहे ऑप्शन काटिए, ई मार डंटा उंटा पीटना नहीं, मारना नहीं, बाह उत्प्रेरक होता है, ये भी नहीं होगा। अब ये हो गया लचीलापन वाला आंसर एकदम सटीक होगा, तो आपका 11 का 2 नंबर होगा। 12 नंबर है आपका कि निम्न में से कौन सा कथन बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के विषय में जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के विचार के मुख्य अंतर को दर्शाता है, समझे। पहला ऑप्शन है पियाजे बच्चों के स्वतंत्र प्रयास द्वारा जगत अनुभव कर जोर देते, जबकि वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास को समझते। हम सही बात है, एकदम आंसर यही है, समझे। यानी वो जगत मतलब अपने पर्यावरण से सीखता है, समझे, और बोलते ही सामाजिक से सीखता है आपका कौन, वाइगोत्स्की। दूसरा भी ऑप्शन पढ़ देते हैं यहाँ पर, देखिए यहाँ पर वाइगोत्स्की जैविक पक्ष मान लीजिए, सब गलत हो जाएगा। यहाँ पर सामाजिक रहता तो ऑप्शन सही भी हो सकता था।
वातावरण द्वारा नियंत्रित कर रहा है, यानी ये समाज द्वारा नहीं बोला, ये भी गलत हो जाएगा, समझे। आत्मकेंद्रितता होता है पियाजे में, समझे। तो ऑप्शन आपका 1 नंबर सबसे सटीक है, समझे। 12 का 1 नंबर आंसर होगा। 13 नंबर आपका है कि अबीर की कक्षा में बच्चे शिक्षक सहपाठी के साथ विविध प्रकार की चुनौतीपूर्ण क्रियाकलाप में भाग लेते हैं, मिलजुल कर ज्ञान का निर्माण करते हैं। तो इसका सबसे सिंपल अच्छा आंसर हो जाएगा आपका व्यक्तिगत संरचनावादी हो, सॉरी व्यक्तिगत नहीं होगा। तो एक मिनट रुकिए, क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अबीर की कक्षा में बच्चे शिक्षक और सहपाठी के साथ विविध प्रकार के चुनौतीपूर्ण क्रियाकलापों में भाग लेते हैं और मिलजुल कर ज्ञान का निर्माण करते हैं। इस प्रकार की कक्षा क्या कहलाती है? इसका आंसर होगा सामाजिक संरचनावादी। लेकिन इसका बहुभाषीय कक्षा बहुत भाषा का तो प्रयोग नहीं कर रहा है। 13 का आंसर, अब देखिए CTET का आंसर किया आएगा तो क्योंकि देखिए अब चारों ऑप्शन अब सही लग रहा है, समझे। ई वाला तो ऑप्शन होगा नहीं, ई वाला होगा नहीं, समझे। सामाजिक होगा या बहुभाषीय, लेकिन ज़्यादा हमको आंसर लग रहा है आपका सामाजिक संरचनावादी होगा, समझे। 13 का 1 नंबर। 14 नंबर है आपका कि निम्न में से कौन सा सिद्धांत प्रस्तावित करता है कि बच्चे अपने भुजाओं पर उंगलियों के से पहले मांसपेशियों नियंत्रण कर पाते हैं? तो ये आपका होता है अधोगामी, समझे, यानी आपका 2 नंबर हो जाएगा अधोगामी सिद्धांत। 15 नंबर आपका है कि निम्न में से कौन सी तकनीक अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की गुणवत्ता को नहीं बढ़ाएगी, समझे। तो पहला ऑप्शन है मतों को औसत करना, ये भी सही बात है, निगेटिव पूछ रहा है इसलिए सही ही है, समझे। जानकारी को ये भी विविध जहाँ भी रहे सही है, आपको ना बच्चा को क्या करना है कि नामीकरण नहीं करना है, समझे। तो आपका क्या हो जाएगा ये 2 नंबर, आपको नामीकरण मतलब चिन्हित करना है, समझे। तो 15 का 2 नंबर सही दिया हुआ है। 16 नंबर है, देखिए पता स्मरण दे दिया यानी रटना दे दिया है, तो ऑप्शन ये गलत हो जाएगा। ये करा है कि कौशल उच्च श्रेणी चिंतन नहीं है, तो आपका प्रत्यास्मरण यानी रटना हो जाएगा, रिकॉल जिसे हम लोग बोलते हैं, समझे। तो 18 का 4 नंबर हो जाएगा। अब देखिए हार्वर्ड गार्डनर के अनुसार बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार यदि कक्षा में कोई बच्चा सहकर्मी में तो दूसरे के बाद, देखिए आप बहुबुद्धि सिद्धांत पढ़ के जाइएगा, हर बार इससे क्वेश्चन आता है, समझे। तो देखिए एगो होता है अंतर्व्यक्तित्व, एगो होता है अंतर्व्यक्ति, एगो अंत व्यक्तिगत बुद्धि होता है, एगो अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि होता है। देखिए इसमें क्या होता है, अपना मतलब जो आदमी होता है अपने बारे में मतलब इसके बारे में बताता है, जो अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि जिसमें होता है दूसरे के बारे में, जैसे साइकोलॉजिस्ट होता है, समझे। तो दूसरे के बारे में बोला है तो अंत व्यक्तिगत बुद्धि हो जाएगा, समझे, यानी 17 का 1 नंबर हो जाएगा। 18 नंबर है कि एक शिक्षक कुछ लिखित सामग्री का एवं सब्जियों और फलों की तस्वीर का प्रयोग करता है, अपने छात्रों से चर्चा करता है, विद्यार्थी इस पर चर्चा अपने पूर्व ज्ञान को जोड़ते हुए पोषण का संप्रदाय सीखते हैं। परिणाम यह उपागम निम्न में से किस पर आधारित है? देखिए इसमें शास्त्रीय वाला होगा नहीं, शास्त्रीय तो आपका पौलव दिया है, क्रिया प्रस्तुत होगा नहीं तो ज्ञान का निर्माण हो जाएगा, समझे। और ये होवे नहीं करेगा, ये तो आपका स्किनर दिया है, तो आपका क्या हो जाएगा 18 का आपका 3 नंबर हो जाएगा, समझे। 19 नंबर है, देखिए ये भी क्वेश्चन पता नहीं कैसे कैसे इंग्लिश जो ऑप्शन भी दिया है दूसरे दूसरे टाइप का ऑप्शन दिया है कि विषय वस्तु को पढ़ाते समय शब्दों को हटाना, उलट कर लिखना और बदल कर लिखने में कठिनाई आना किस प्रकार के विकार है। देखिए ये आपका वाचन, क्योंकि बोलने बोल रहा है तो वाचन विकल्प हो जाएगा, समझे, यानी 19 का 2 नंबर हो जाएगा। 20 नंबर है बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक संस्था कौन है, तो आपका ये तो जानवे करते हैं, प्राथमिक संस्था कौन है, आपका परिवार है। यही द्वितीय देता तो आपका विद्यालय हो जाता। 21 नंबर क्वेश्चन है कि किसी समस्या के समाधान तक पहुंचने के लिए मिलती जुलती समस्या को उदित करना क्या कहलाता है। तो देखिए इसका जो आंसर है आपका साधारण लक्ष्य विश्लेषण भी हो सकता है, अनुरूपता यानी एनालॉजी जो होता है, एनालॉजी मतलब मिलता जुलता एक मतलब उथी प्रस्तुत करना। तो देखिए 21 का आंसर आपका ज़्यादा तो हमको लग रहा है कि 3 ही होगा अनुरूपता, लेकिन ये भी हो सकता है साधारण लक्ष्य विश्लेषण, समझे। तो इसमें हम आपको कोई एक सही हो सकता है, समझे। ये निगमन परीक्षण, ये स्मृति साक्ष्य विधि नहीं होगा, इसमें 3 या 4 में से कोई हो सकता है, यानी 21 का आपको ज़्यादातर हमको 3 ही लग रहा है, समझे। 22 नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी शिक्षा शास्त्रीय रणनीति राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा प्रस्तावित है, समझे। इसका आंसर देखिए बताते हैं। अन्वेषण तो एकदम गारंटी होगा, तो देख लीजिए 1 नंबर ऑप्शन किसमें किसमें है आपका, ये ऑप्शन कट गया पहला ही, समझे। 4 नंबर भी ऑप्शन सही है, देख लीजिए 4 नंबर किसमें किसमें है, इसमें नहीं है तो ये कट गया, समझे। यानी आपका 2 गो है तो अब हो गया। अब आपका यह कथा वाचन आधारित, देखिए शिक्षा शास्त्र दिया था, समझे, यानी पैडागोजी के बारे में बोल रहा है, यानी आपका 2 नंबर भी सही है, यानी 1 2 4, समझे, 1 2 4 देख लीजिए क्या में है, 1 2 4, यानी 2 नंबर ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, समझे। यानी 22 से क्या जाएगा, 2 हो जाएगा, समझे। <clears throat> देखिए इसमें वेधन तथा बार बार अभ्यास नहीं होगा, इसीलिए 22 का 2 नंबर हो जाएगा, 1 1 2 और 4 नंबर ऑप्शन। अगला का है विकास के विषय में सही वक्तव्य चुने। तो विकास क्या है कि परिवर्तनीय होता है, एक दिशा नहीं होता है, बहुदिशीय होता है, समझे, इसीलिए इसका 2 नंबर आंसर हो जाएगा आपका 23 का। 24 नंबर है कि राजन अपनी ही दुनिया में खोया हुआ प्रतीत होता है, वह दूसरे लोगों से नेत्र संपर्क नहीं करता, यानी मिलता जुलता नहीं है, और सारा दिन एक पंखे के नीचे अकेले खेलता रहता है। राजन का यह व्यवहार निम्न में से किस विकार की ओर संकेत करता है, समझे। देखिए यह स्वलीन क्रम विकार है, समझे, ये बच्चा अपने में मग्न है तो ये स्वलीन विकार यानी 2 हो जाएगा, 24 का 2 हो जाएगा। 25 है कि कक्षा में सकारात्मक अधिगम माहौल निर्मित करने के लिए निम्न में क्या मददगार होगा। पहला ऑप्शन है विद्यार्थियों को किसी भी तरीके से ऊंच अंक वाला जहां भी रहे उसको ऑप्शन में काटिए, समझे। अटल समूह काटिए, हाँ समान अवसर एकदम सही बात है, यानी 3 नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये तो ऊंच केवल ये तो होगा नहीं, यानी आपका क्या हो जाएगा 25 का 3 नंबर ऑप्शन सही।
26 नंबर है कि एक ऐसी स्थिति जहां परिणाम अनिश्चित हो लेकिन ध्यान असफलता पर हो, तब बच्चों को क्या भाव प्रकट होता है, वो दुश्चिंता में है बच्चा, समझे, यानी बच्चा 26 का ए नंबर हो जाएगा। फिर आपका 27 है कि शारीरिक लक्षण जैसे आंखों का रंग, ऊंचाई, बालों का, देखिए ये क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजन है, समझे, लेकिन देखिए आँख का रंग जो होता है ये आपका वातावरण पर निर्भर नहीं करता है, ये आपका वंशागत होता है, समझे, यानी आपका आंसर 1 होगा 27 का, समझे, 27 का 1 नंबर। 28 नंबर है कि फातिमा तर्क करती है कि आपको ईमानदार होना चाहिए, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं था, मारिए दिए होंगे, अच्छा लड़का अच्छा लड़की, समझे, ये दंड नहीं हो, मतलब ये दंड वाला नहीं मार दीजिएगा, समझे, इसका आंसर हो जाएगा अच्छा लड़का अच्छा लड़की, 28 का आपका 1 नंबर हो जाएगा। 29 नंबर है कि व्यवसाय के संप्रदाय को पढ़ाते समय मोनिका ने विद्यार्थियों को पुरुष और महिला, देखिए गैर पारंपरिक बोल रहा है, यानी मान लीजिए कोई घर के काम कर रहा है महिला तो उसको बाहर के काम, यानी गैर पारंपरिक कार्य कर रहा है, तो समझे, यानी ये जेंडर विविधता में लचीलेपन को प्रोत्साहित करे, यानी 4 नंबर हो जाएगा 29 का, समझे। लास्ट क्वेश्चन है कि एक बच्चा ने यह मानसिक विचार बना दिया कि वे सभी जीव में पंख है, उड़ सकते हैं, वो पक्षी है। तत्पश्चात उसने एक चित्र पुस्तिका में चमगादड़ देखा, उसे स्थानीय करने के बाद पक्षी कहा, समझे। तो क्या है, तो देखिए इसका आंसर समावेशन इसिलिमेशन होगा, समझे, आत्मसात भी इसे बोला जाता है, समझे, समायोजन नहीं होगा, समझे, इसका आंसर क्या होगा, समावेशन, समझे, आत्मसात भी बोलते हैं इसी को, समझे, तो इसीलिए इसका 3 समावेशन हो जाएगा, 30 का आपका 3 हो जाएगा, समझे। तो ये आपका हो गया CDP का, तो आप जिनको दिए होंगे 24 तारीख एग्जाम तो वो मिला सकते हैं, समझे। Thank you.